हाय गाइस, गाइस आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने trading के अंदर सिर्फ लॉस किया है, जिन्होंने अपना सब कुछ इस trading के अंदर गवा दिया है। और आज का वीडियो खास करके तो वो लोग देखें जिन्हें लगता है कि इस trading से पैसा तो बन ही नहीं सकता। अगर यह वीडियो देखने के बाद भी आपको लगता है कि आप trading नहीं कर सकते तो प्लीज आप इस trading को छोड़कर चले जाइएगा, फिर ये आपको पैसा नहीं देगा। और अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि हाँ आप कर सकते हैं तो आप trading को जरूर कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि आज का ये वीडियो आपकी जिंदगी को पूरी तरीके से पलट कर रख देगा। देखिए, सब लोग बोलते हैं कि सक्सेस होना मुश्किल है, कोई व्यक्ति यहां पर जल्दी से सक्सेस नहीं हो सकता। लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर स-, मुश्किल चीजें हमें आसानी से मिल जाएं तो क्या हम उसकी कदर करेंगे? बिल्कुल नहीं। अगर trading, trading से पैसा बनाना मुश्किल है तो आप उस मुश्किल सफर पर चलने के लिए तैयार रहिए। आपको यहां से पैसा चाहिए तो आप उस मुश्किल सफर पर चलने के लिए तैयार रहिए। मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आपने सक्सेस के लिए सही तरीके से मेहनत की है तो आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। बहुत लोग जानना चाहते हैं कि इस trading से पैसा बनता है या नहीं बनता है। अरे मैं बोलता हूं यार बनता है, हंड्रेड परसेंट बनता है। मैं रोज के लाखों रुपए यहां से छापता हूं, बनता है। लेकिन अगर आपको यहां से इसी तरीके से पैसा जनरेट करना है तो आपको मेहनत करनी होगी, आपको अपना कंफर्ट जोन छोड़ना ही होगा। जब हम अपने आलस की चादर ओढ़कर सफलता की बात करते हैं तो एक बार अपने जीवन में जरूर झांक कर देखिएगा कि आप अगर सक्सेस चाहते हैं तो क्या आपने उस सक्सेस के लिए मेहनत की या नहीं की। हमें जिंदगी में सफलता चाहिए, लेकिन हम जिंदगी में उस सफलता के लिए क्या चीज दे सकते हैं, क्योंकि जिंदगी वही चीज हमें लौटाएगी जो हम इसे देते हैं। अगर आप सही तरीके से सही मार्गदर्शन के साथ आप अगर सक्सेस के लिए काम करेंगे तो क्या आपको सक्सेस नहीं मिलेगी? उस ईश्वर के घर में कभी भी किसी के लिए भेदभाव नहीं है। जो व्यक्ति सही तरीके से दृढ़ निश्चय के साथ अपने संघर्षों से लड़ता हुआ अगर किसी भी चीज पर फोकस बनाकर काम करता है तो वह ईश्वर उन सभी को सफलता जरूर देता है। भगवान आपकी भी सुनेंगे, आपको भी सक्सेस करेंगे, लेकिन क्या आप उस सक्सेस के लिए तैयार हैं?
मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाहता हूं। आप trading को आप trading को इतना मुश्किल मत समझिए कि यहां पर एक मुश्किल चीज है, हम नहीं कर सकते, बहुत लोग यहां पर लॉस करके बैठ जाते हैं, हम भी करके बैठ जाएंगे, सब लोगों ने अपना पैसा गंवा दिया तो हम भी गंवा कर बैठ जाएंगे। ऐसा नहीं है। इस धरती पर लोग मरते भी हैं तो इस धरती पर लोग दूसरों को जीवन भी देते हैं। यहां पर सुख भी है और दुख भी है, धूप है और छांव भी है, दिन है और रात भी है। अगर असफलता है तो सफलता भी है, यह चीज आप समझ जाइए। लेकिन क्या आप सक्सेस के लिए तैयार हैं, यह खुद से पूछिए। देखिए, मैंने अपने जीवन में जो भी चीज सीखी है वह सब चीजें मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा हूं। मैं आप लोगों को अपनी जर्नी बता रहा हूं कि मैंने इस तरीके से इस मार्केट से पैसा जनरेट किया है, लेकिन फिर भी कुछ लोग समझने के लिए तैयार ही नहीं हैं। वह अब भी इस चीज को डाउट की निगाह से देख रहे हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि आपका जो प्रॉफिट है वह स्क्रीनशॉट है। कुछ लोग बोलते हैं कि कभी लाइव मार्केट में आओ ना, लाइव मार्केट में ट्रेड करके दिखाओ। आज आपको एक बात बोलूं, भगवान कृष्ण पूरा महाभारत खत्म कर सकते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने अर्जुन को सिर्फ मार्गदर्शन दिया कि जा और लड़, और इस तरीके से लड़, सफलता निश्चित है। मैं आज आप लोगों को कहना चाहता हूं कि अगर आप वाकई में सक्सेस होना चाहते हैं तो आप निगेटिविटी पर ध्यान मत दीजिए। अगर आपको option trading से पैसा बनाना है तो आप सिर्फ जो लोग option trading से पैसा बना रहे हैं उन लोगों को फॉलो करना शुरू कर दीजिए। आपके भी प्रॉफिट होने लगेंगे, आप भी एक सक्सेस की तरफ बढ़ने लग जाएंगे। सीधा सा सक्सेस का लॉजिक है कि जो व्यक्ति मार्केट में, इस जिंदगी में सक्सेस है, अगर आप ज्यादा भी कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ उसको फॉलो करना शुरू कर दो। अगर उसके बढ़ते हुए कदमों के पीछे, उसके कदमों पर ही आप कदम रखकर आगे बढ़ेंगे तो आप भी उसी की तरह एक दिन सक्सेस हो जाएंगे। मेरी उम्र ज्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी आज मैं सक्सेस हूं। कभी मैं, कभी मेरे पास पैसों की तंगी होती थी, लेकिन आज मैं इस stock market से करोड़पति हूं। तो आप भी कर सकते हैं, आप भी अपने सपनों को सच कर सकते हैं। मैंने मेहनत की है, मैं इसके लिए तैयार था, मुझे पता था कि stock market से पैसा बनाया जा सकता है, trading के अंदर पैसा है। मैंने इसके अंदर हर चीज सीखने के लिए दिन रात एक, एक किया है। इसने भी मेरा सब कुछ लूटा है, लेकिन आज मैं प्रॉफिटेबल हूं और मैंने यहां से पैसा जनरेट किया है और करता भी हूं। आप अगर आसमान में उड़ना चाहते हैं ना, तो नीचे तालाब के अंदर कांटा रखकर, ठीक है, बैठे हैं कि मैं आसमान में उड़ जाऊंगा, तो कभी नहीं उड़ सकते। आपको अगर आसमान में उड़ना है तो आपको एक जगह छोड़नी ही होगी। अभी मुझे एक व्यक्ति का कमेंट आया था कि आपने तो trading को इतना आसान बता दिया, इतना आसान है ही नहीं। तो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि क्या यह trading मुश्किल है? मुझे कमेंट कीजिएगा। मैं बहुत जल्द आप लोगों के शहर में आ रहा हूं। मैं आप लोगों के साथ लाइव आप लोगों को सिखाऊंगा और लाइव आप लोगों के साथ ट्रेड करूंगा। तब आप मुझे बताइएगा मेरा हाथ पकड़कर कि हां अमित जी आप गलत हैं। तब आप मुझे बताइएगा कि यह मुश्किल है या आसान है। मुश्किल तो हर काम है, जिंदगी जीना मुश्किल है, पैसा बनाना मुश्किल है इस धरती पर। आसान क्या है? कुछ भी नहीं। अगर आसानी से हर चीज मिल जाए तो क्या हम उस चीज की कदर करेंगे? बिल्कुल नहीं कर सकते। बहुत लोग अपने लॉस को देखकर रोते हैं कि मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई, मेरा ये trading सब कुछ ले गया। बहुत सारे लोगों के कॉल्स मुझे आते हैं, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स मुझे आते हैं, लेकिन मैं आप लोगों से सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि अगर ये trading आपका सब कुछ ले गया तो फिर तुम जिंदा क्यों हो? अगर हम बच गए तो फिर लेकर क्या गया है? कुछ भी नहीं। सिर्फ एक छोटी सी चीज गई है, पैसा। अगर आप मार्केट के अंदर 10 लाख 20 लाख गवा सकते थे तो आपके अंदर पोटेंशियल था उसको झेलने का, लेकिन क्या आप उसको पाने के लिए दोबारा तैयार हैं? क्या दोबारा अपने सपनों के लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं? तभी आप यहां से पैसा जनरेट कर सकते हैं, तभी आप यहां से प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं उल्टा, हम जितना आसान बनाने की कोशिश करते हैं या जितना आसान सीखने की कोशिश करते हैं, हम सिर्फ यह सोचते हैं कि हर व्यक्ति हमारा हाथ पकड़कर हमें सक्सेस की ओर ले जाए, कि कोई व्यक्ति आएगा जो मेरा हाथ पकड़ेगा और मुझे सक्सेस की तरफ ले जाएगा। ऐसा कभी नहीं होने वाला। अगर मैंने जैसा आपको बताया कि श्री कृष्ण भगवान पूरा महाभारत समाप्त कर सकते थे सिर्फ एक ही बार में, लेकिन फिर भी अर्जुन को मार्गदर्शन दिया, अर्जुन को उत्साहित किया कि आप लड़ो।
क्यों? क्योंकि धर्म की बात थी। आप अपने जीवन में आपका धर्म और कर्म जो कहता है आप उसके साथ रहिए। आपका कर्म है, आप trading करना चाहते हैं trading कीजिए, आप जो भी बिजनेस करना चाहते हैं कीजिए, लेकिन आप जीवन में क्या चाहते हैं और उसके लिए कितना आप समर्पित हैं, इस चीज के लिए आप तैयार रहिए। मेरे पिताजी ने मुझसे एक बात कही थी कि बेटा मोची बन जा, लेकिन ऐसा मोची बन कि पूरे शहर में तुझसे अच्छा जूता सिलने वाला कोई ना हो। अगर तुझे नाई बनना है, बाल काटने वाला बनना है, तो ऐसा बन कि तेरे शहर में तुझसे अच्छा बाल काटने वाला ना हो। बस मुझे वही चीज अपने पिताजी की याद है। मैंने जो भी काम सीखा उसमें मैंने महारत हासिल की है। मैंने इस trading को सीखा तो इसमें मैं महारत हासिल कर रहा हूं। तो आप भी अपने सपनों के लिए तैयार रहिए, क्योंकि अगर आपको जीवन में आगे बढ़ना है, अपने सपने जीने हैं, तो तपस्या करने के लिए तैयार रहिए। बिना तपस्या के आपको सफलता मिल जाए यह असंभव है। बहुत लोगों को लगता होगा कि यह trading मुश्किल है, लेकिन मुझे नहीं लगता। इस trading से पैसा बनाना आसान है। जिस दिन मैंने अपने दिल से डर निकाला उस दिन से मेरा लॉस खत्म हो गया। जिस दिन से मैंने इसके ऊपर फोकस बनाना शुरू किया उस दिन से मेरा लॉस खत्म हो गया। जिस दिन से मैंने बातों की जगह दिमाग लगाना शुरू किया उस दिन से मेरा लॉस खत्म हो गया। जिस दिन से मैंने इसको अच्छे से समझना शुरू किया उस दिन से मेरा लॉस खत्म हो गया। मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि आप जो चीजें सीख रहे हैं और कर रहे हैं, क्या वह उन चीजों ने आपको यहां पर प्रॉफिटेबल बनाया है? और हम फिर भी उन चीजों पर फोकस करना चाहते हैं। मुझे बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर आप ऑप्शन चेन पर वीडियो बनाइए, सर आप इन कैंडल स्टिक पैटर्न्स पर वीडियो बनाइए, सर इन चार्ट पैटर्न्स पर वीडियो बनाइए। देखिए, अगर ये चीजें काम करती तो मैं आपके लिए जरूर बनाता। और कुछ लोग मुझे ये भी बोलकर चले जाते हैं कि हर एक वीडियो में सिर्फ एक ही बात सिखाते हो, सारी वीडियो सेम है। तो मैं आप लोगों को और सिखाऊं तो सिखाऊं क्या? मैं जिस सेटअप के साथ प्रॉफिटेबल हूं, प्रॉफिट बना रहा हूं, वही चीज मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं कि आप यही चीजें सीख लो। ज्यादा भी नहीं, कम से कम अपने लॉस तो बचा लोगे।
तो आपको अगर सक्सेस चाहिए इस trading के अंदर तो तीन चीजें फॉलो कर लो, सिर्फ तीन, सक्सेस पालोगे। पहला, ये डेटा बहुत काम का है, ठीक है। अगर इस डेटा ने काम कर दिया, ठीक है, एक महीने में 22 दिन मार्केट चलता है और अगर 15 दिन भी मार्केट आपके फेवर में आ गया अकॉर्डिंग टू डेटा, तो सोचो कि तुम मार्केट में कितना कर सकते हो। सेकंड चीज है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। इस चीज को अच्छे से रट जाओ, कैसे काम करते हैं, मुझसे सीखना है मुझसे सीख लो, किसी और से जाकर सीखना है किसी और से जाकर सीख लो, खुद से सीखना है खुद से सीखो, लेकिन सीखो अगर यहां से पैसा चाहिए तो। तीसरी चीज है जो मैं फॉलो करता हूं वह है मूविंग एवरेज। मैं इस तीन के अलावा चौथा काम नहीं करता इस trading के अंदर, और यही कारण है कि मैं यहां पर प्रॉफिटेबल हूं। मेरा फोकस सिर्फ इन तीन चीजों पर है। मैं अपने चार्ट पर ज्यादा ड्राइंग्स नहीं बनाता। मैं मार्केट के अंदर सिर्फ इन तीन चीज़ों पर फोकस्ड हूं और इसी वजह से वजह से मैं मार्केट से पैसा जनरेट करता जा रहा हूं। आप भी कर सकते हैं, मुझसे सीखना चाहते हैं मुझसे सीखिए, किसी और से सीखना चाहते हैं किसी और से सीखिए, लेकिन इसके अलावा मैंने trading के अंदर और कुछ नहीं देखा जो काम करता हो। अगर कुछ और हो जो आप लोगों के पास मुझसे अच्छा सेटअप हो तो प्लीज़ लोगों की हेल्प कीजिए, आइए मैदान में उतरकर वायरल कीजिए अपनी स्ट्रेटेजी को, सिखाइए लोगों को कि हाँ कि मेरे पास एक अच्छा सेटअप है, आप लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। हज़ारों लोगों के सामने आना और अपनी बात रखना, यह भी एक बहुत बड़ी बात है। आप ये तीन सेटअप पर अगर ट्रेड लेते हैं, अच्छे से समझ कर लेते हैं, तो अगर आपका ये सेटअप फेल हो जाए तो जो आप बोलोगे वह मैं करने के लिए तैयार हूं। अगर आप यहां पर 10 ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे इस सेटअप के साथ तो 9 आपके टारगेट पर ही लगेंगे। लेकिन हमारा मार्केट के अंदर एक्सपेक्टेशंस क्या है कि हम मार्केट से 100% जनरेट करें, चाहे हम जिंदगी में कुछ भी सीख लें। कल एक्सपायरी है मार्केट का, कल भी लोग यहां पर खाली हाथ घर लौटने के लिए तैयार खड़े हैं क्योंकि लोगों ने लॉस कर लिया है। लोग सिर्फ इतना कहना सोच रहे हैं और कहना चाहते हैं कि हमने लॉस कर लिया है, यहां पर ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, लेकिन एक बार हम कल फिर से कोशिश करेंगे, ज़ीरो टू हीरो पकड़ेंगे और ज़ीरो बन जाएंगे।
चलिए बात करते हैं थोड़ी trading की। कल मैंने डेटा का वीडियो नहीं बनाया क्योंकि ये डेटा बहुत लेट अपडेट हुआ था, ठीक है। बहुत लोगों को कंफ्यूजन कंफ्यूजन हुआ कि मार्केट में इस डेटा के अकॉर्डिंग मार्केट ने काम ही नहीं किया, या चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी trading की, वरना आप लोग कह देंगे कि वीडियो बहुत बड़ा हो गया। इसके लिए भी मुझे कमेंट्स आते हैं। देखिए, मैंने कल के वीडियो के अंदर ये जो एफ I D I का डेटा था, ये मार्केट में नेक्स्ट डे इनका क्या व्यू होगा, मैं ये चीज़ क्लियर नहीं कर पाया था क्योंकि ये डेटा बहुत लेट अपडेट हुआ था और लेट आने की वजह से मेरा वीडियो आने में समय लग जाता, तो मैं वीडियो इस डेटा पर नहीं क्रिएट कर पाया। लेकिन बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए, कुछ लोग कहने लगे कि सर हम इस डेटा को रीड नहीं कर पाए और हमें नहीं पता कि ये मार्केट में काम कैसे करता है। देखिए, ये चीज़ मैंने आपको हर एक वीडियो में सिखाई है कि हम इस डेटा को कैसे रीड करें। आपको सिर्फ तीन बातों का ध्यान रखना है। पहला है एफ आई कैश सेगमेंट, दूसरा है डी आई कैश सेगमेंट और तीसरा है एफ आई इंडेक्स ऑप्शंस। आपको इन तीन जगह ध्यान रखना है। ये जो एफ आई है ना, ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूशन है। तो अगर ये मार्केट में आए हैं हजारों करोड़ इन्वेस्ट करने के लिए, तो इनके पास कोई ना कोई लॉजिक ज़रूर होगा। अगर ये मार्केट से पैसा निकाल रहे हैं तो इन्हें कोई बात तो ऐसी पता होगी जो हमें नहीं पता, और अगर ये मार्केट के अंदर पैसा इन कर रहे हैं तो भी इन्हें कोई ना कोई बात ऐसी पता है जो हमें नहीं पता। तो अगर हम इनके साथ इनकी नाव में बैठकर चलना शुरू कर देंगे तो कोई दिक्कत है क्या? लेकिन हम क्या करते हैं, हम सिर्फ कमियां ही देखते हैं। आज मैं आपको बताता हूं कि इस डेटा को रीड कैसे करना है। फिर आप बोलोगे कि हर एक वीडियो में सिर्फ सेम ही बात सिखाते हो। देखिए, एफआई कैश सेगमेंट में अगर आपको खरीदारी दिखाई दे रही है, ठीक है, तो एफआई मार्केट को नीचे गिरने नहीं देंगे, ये चीज क्लियर कर लीजिए। लेकिन यह खरीदारी 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़ इस तरीके से ना हो, हजारों करोड़ में यहां पर खरीदारी हो, ठीक है। ये तो आपके पास भी थोड़ा लॉजिक होना चाहिए कि मार्केट में 100, 200 करोड़, 300 करोड़ से 500 करोड़ से कोई फर्क नहीं पड़ता।
डीआई यहां पर अगर एफआई के साथ साथ खरीदारी कर रहे हैं तो आपका मार्केट का जो व्यू है, ठीक है, वह अपसाइड का और स्ट्रांग हो जाना चाहिए। और अगर एफआई इंडेक्स ऑप्शंस में भी खरीदारी कर रहे हैं, ठीक है, और हजारों करोड़ में कर रहे हैं, तो आपका जो अपसाइड का व्यू है वह सुपर स्ट्रांग हो जाना चाहिए। अगर एफआई सेल कर रहे हैं तो मार्केट कभी भी अपसाइड की तरफ नहीं जाने वाला, यह चीज भी लिख लीजिए। अगर एफआई ने कैश सेगमेंट में जिस दिन से सेलिंग शुरू कर दी, आप मार्केट को ऊपर नहीं ले जा सकते। और जिस दिन एफआई कैश सेगमेंट में तो बिकवाली कर रहे हैं, यानी कि यहां से पैसा एग्जिट कर रहे हैं और उन्होंने ऑप्शन के अंदर पैसा इन किया है और अच्छी क्वांटिटी में इन किया है, उस दिन मार्केट को आप उठा नहीं सकते। मार्केट सीधा डाउन साइड की तरफ मूव करता रहेगा, सिर्फ बायर को ही वह ट्रैप करेगा। ये जो एफआईडीआई का डेटा है ये हमें क्या बताता है? बहुत सारे लोग यहां पर इसके बेस पर ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं कि अगर इसका डेटा स्ट्रांग है, सुपर स्ट्रांग भी है, तो भी वह पहली कैंडल्स पर ही कॉल लेने की कोशिश करेंगे, और अगर धोखे से वह कैंडल रेड, रेड बन गई तो उनका इस चीज़ से विश्वास उठ जाएगा कि ये काम ही नहीं करता। ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं, मैं आपको बताता हूं कि ये ना ट्रैप करते हैं trading के अंदर। कभी भी आप सिस्टम से दूर मत जाइए, यह सिस्टम है। आप कॉल वालों को भी देखिए और पुट वालों को भी देखिए, मार्केट ने इन दोनों को ही देखना है। मार्केट कभी भी आ, ऐसे, ठीक है, या ऐसे नहीं चल सकता। मार्केट जिसने भी जिसने भी इसे बनाया है trading को, वह स्विंग्स में ही बनाया है, ठीक है। इस तरीके से ही मार्केट काम करता है। बनाने के लिए बनाने वाला इसको ऐसे या ऐसे भी बना सकता था, लेकिन उसने स्विंग्स में ही क्यों बनाया? क्योंकि वह सिस्टम जानता है, उसे दोनों को बराबर लेकर चलना है। लेकिन हमारा जो मार्केट में व्यू होता है वह होता है कि हम मार्केट से अगर हमें कोई स्ट्रेटेजी पता भी चल जाए तो हम उस स्ट्रेटेजी के बेस पर 500 से 1000 पॉइंट यहां से लेकर निकलें। लेकिन इतना होल्ड करने का भी दम चाहिए, इतना होल्ड करने का भी दम चाहिए। जब प्रॉफिट दिखाई देता है ना तो हम तुरंत एग्जिट कर देते हैं मार्केट से कि कहीं ये प्रॉफिट भी ना चला जाए। ये तो डर, इतना डर तो है हमारे अंदर। आप इस डेटा के बेस पर मार्केट में 200-300 पॉइंट बैंक निफ्टी में और 50 से 80 पॉइंट 100 पॉइंट आपको बहुत आसानी से निफ्टी में दे देगा। लेकिन दम चाहिए होल्ड करने का। आपको सीधी सी सीधी सी बात बताइए मैंने कि आप सिर्फ सपोर्ट पर खरीदारी करो और रेजिस्टेंस पर बिकवाली कर दो। 10% से लेके 20% अगर आपको ना मिले, ठीक है, तो मेरा हर वीडियो के अंदर मेरा व्हाट्सएप नंबर, मेरा कॉलिंग नंबर है, आप मुझे कॉल करके बता दीजिएगा कि सर आपका सेटअप फेल हो गया।
मैं गारंटी दे रहा हूं कि अगर मैं trading को दोबारा हाथ लगा दूं, अगर ये सेटअप फेल हो गया तो, तो आप जो वो बोलोगे मैं वो करूंगा, मैं trading नहीं करूंगा दोबारा। और उसके बाद भी आप जो बोलोगे मैं वह करने के लिए तैयार हूं। तो मार्केट के फंडामेंटल को समझो, सिद्धांत समझो, तब आप यहां से पैसा बना सकते हो। अगर देखा जाए आज का डेटा, मार्केट में जो 3 तारीख का डेटा आया है, ठीक है, यहां पर एफआई ने कैश सेगमेंट में फिर से खरीदारी की है 1338 करोड़ रुपए की, और वह लोग इंडेक्स ऑप्शंस में भी 8309 करोड़ रुपए एंट्री बनाकर गए हैं कल के लिए। तो जरा आप सोचिए कि मार्केट के अंदर कोई इंस्टीट्यूशंस पैसा इन कर रहा है, करीब करीब 10,000 करोड़ रुपए वह लोग लगाकर गए हैं। तो 10,000 करोड़ रुपए मार्केट में इन्वेस्ट होना, क्या मार्केट नीचे चला जाएगा? 10,000 करोड़ रुपए की उन्होंने खरीदारी कर ली, कैसे पता चला? बहुत लोग बोलते हैं कि कॉल खरीदते हैं या पुट खरीदते हैं। हो भी सकता है कि इन्होंने यहां पर पुट बाय कर लिया हो, कॉल सेल कर दी हो, बहुत सारे लोग बोलते हैं। तो यहां पर फिर ये 1338 करोड़ रुपए क्यों लगाकर गए हैं कैश सेगमेंट में? यहां पर इन्होंने क्यों लगाया है? डीआई को डर है, डीआई ने अपना 583 करोड़ रुपए एग्जिट कर लिया, पहले कल भी वह करके गए हैं। तो मार्केट कल का जो व्यू है, मार्केट दोनों साइड रहने वाला है, ठीक है, मार्केट दोनों साइड रहेगा, मार्केट एक तरफ मूव नहीं करेगा, ठीक है, ना अप साइड ना डाउन साइड, मार्केट कल दोनों तरफ वर्क करेगा, क्योंकि एफआई इसको गिरने नहीं देंगे और डीआई यहां पर इसको उठने के लिए सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वह लोग पैसा एग्जिट कर रहे हैं अपना। तो कल का जो मार्केट में वर्क होगा वह कहीं ना कहीं जो हमारा बैंक निफ्टी या निफ्टी में क्लोजिंग प्राइस है, इसी के आसपास मार्केट ओपन होने वाला है कल, ठीक है। जिन लोगों ने आ, हमारे कोर्स को बाय किया है, मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस का आपको वीडियो दिया है, उसके अंदर आप उसी लेवल पर कल मार्केट में ट्रेड कीजिएगा, आप प्रॉफिट बनाएंगे। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान देना है कि ये जो डेटा है इससे आप सिर्फ मार्केट का व्यू क्लियर कर रहे हैं। तो आप इतनी छोटी-छोटी बातों को समझकर चलिए, आप trading के अंदर सक्सेस पा लेंगे। अगर आज आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको लगता है कि इन सब चीज़ों को सीखने के बाद आप इस trading से पैसा जनरेट कर सकते हैं, तभी इस trading को शुरू कीजिएगा, वरना इस trading को अवॉइड कर दीजिए और कोई आप दूसरा बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.